जाहिन दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग उमीड है आप सब बहुत अच्छी से होगे दोस्तों आपके अक्सर और सब्जेक्ट में चाहें आपका सब्जेक्ट कुछ भी हो हिंदी, इंग्लिज, संस्क्रीट, जियोग्रफी, सिविक, हिस्ट्री या फिर मैथ, फिजिकल साइंस उर्दूस, जो भी आपके सब्जेक्ट में एक प्रशन आपसे पुछा जाता है कि एक अक्षे, यानि कि आपका सब्जेक्ट सिख्छत के गुण, what should be the quality of a good physics teacher, math teacher, चाहें हिंदी इंग्लिज टीचर, तो एक अक्सर आपसे सवाल पुछा जाता है कि एक अक्षे, आपके व अच्छे हिंदी सिख्छक्या, या फिर आपका जो भी optional subject हो, उसके अंदर कौन सी quality होनी चाहिए, कौन सी good होना चाहिए, तो देखिए एक अक्षे, आपके विशे के अंदर निमन qualities होनी चाहिए, there must be some good qualities, which has been given below, क्या-क्या qualities होनी चाहिए दोस्तों, एक विशे है विशे चाहिए, Sanskrit है तो Sanskrit विशे सग्गे, English है तो English है विशे सग्गे, English को हम यहां लिखेंगे, अभी देखेंगे, लेकिन हम Hindi में बात कर लेते हैं, गडित है तो गडित विशे सग्गे, तो जो भी एक teacher होना चाहिए, उस विशे के थोड़ा सा जयानकार होना चाहिए, विशे का ज्यान होना चाहिए बाल प्रकृति का ज्यान होना चाहिए और नेचर अफ़ चिड्रेंस का नौलिज होना चाहिए कि बच्चों की प्रकृति कैसे होती है कौन बच्चे प्रखर बुद्धी के होते हैं कौन मंद बुद्धी के होते हैं कौन क्या कहते हैं उसको स्रिजनात रखोना चाहिए कुसल वक्ता बात भी अच्छा करना ऐसने की बात बहुत धीमे कर दे या बात इतना थेज करें कि बच्चे डर जाए तो एक कुसल वक्ता होना चाहिए दोस्तों यह जो पॉइंट है ना इसको ध्यान से सुन लिजी सहितिक कहानियों का ग्याता यह उस विश में तो कहानिय को बहुत इस्तमाल नहीं होता तो जो भासाई सब्जेक्स हैं उसमें आप लिखिए साहितिक कहानियों का ग्याता लेकिन फिजिक्स मैथ और बायोजी वाले बच्चे लिखेंगे कि यहाँ पर योगात्मक ग्यान मतलब उनको जो प्रैक्टिकल नॉलेज होन भालक बालिका लीखिळ वाले भीवेजुष हो बिल्कुल एक जैसा सब के सबक्राइब वह वहार जोड़ी होना चाहिए ऐसा हिता कि छोटी सी बीयुआर्टी कर दे ना डाटे covered एम उसके इसके प्यूसा उसका प्साफ पहनावा पी बहुत अच्छाहोना चाहिए दोस्तो यह इग्यारा quality जो है यह बहुत इनफ है आपको long answers में भी करने के लिए अगर मानने की 15 नमर में पूछता है तो आपके विश है कि एक अच्छे सिख्चा के नियमने good होने चाहिए उसके बाद आप इसको थोड़ा explain करेंगे आपको explain करना पड़ेगा long में short में पूछता है तो short में आप इसको लिखे किसी चार को explain कर दीजिये और अगर very short में पूछता है तो इतना लिखने की बिजूरती है आप 2-4 पॉइंट 5-6 पॉइंट भी लिख देंगे और पॉइंट लिख देंगे तो काम हो जाए इंग्लिस बेडियो में अगर कोई बच् बच्वाइंट अब धिच्वाइंट यह बात करें तो इसकुणर फड़ाट नगरे लिखने की अच्छा रिखने क्लास्रूम चैनलर वह उन चाहिए इस तो अच्छा क्रास्रूम कंट्रोलर हो चाहिए इस्टिल फुल सिक्रों से इपिर अफिर अपर इस पीकर और चाहिए इसको आप प्रेक्टिकल वाले यहां लेकिन नॉलेज आफ प्रेक्टिकल लिख सकते है या फिर इसको लिखेंगे जो कि हिंदी या फिर इंग्लिज या फिर जियोगरफी इसका दे रहे है ठीक है क्या है वो क्या होता है फिर करना स्फ्रेटय से भ närटल यहां हृ ए इसका छोना चाहिए हो साज्व का यूनि फॉर्म का मतलब तो आपको ना help करेंगी exam से क्योंकि अक्सर यह प्रश्ण पूछता है दोस्तों आपकी अगर option subject में यह प्रश्ण पूछता है तो इस point क्या धार पर आप लिख लीचे बागी कि जो भी प्रश्ण है वो भी one by one करके discuss किया जाएगा पहले हम उन प्रश्णों को देख लेते है जोंकि common है सारे option subject के लिए ठीक है दोस्तों तो मैं उम्मिद करता हूं कि यह point आपको समझ में आया होगा और यह एक ऐसा point है ना कि एक बार देख लेने के बाद खतम मतलब दुबारा आपको पढ़ने की बिज़र्ट नहीं होगी तो बस सिंप्लिस का screenshot ले लिए आपका यह मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक अपना खूब क्याल रखिये पढ़ते रहे हैं और कोई query यह question हो तो आपको उसे comment में पूछ सकते हैं जाहिं जा भारा दोस्तो